नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से वैकेंसीज यहाँ पे रिलीज़ कर दी गई हैं। आप सभी लोग को बताना चाहता हूँ, स्वास्थ्य विभाग में सरकारी भर्ती के लिए विज्ञापन यहाँ पे जारी कर दिया गया है। दोस्तों, इस बार जो VACANCY यहाँ पे जो रिलीज़ की गई है, चार अलग अलग पोस्ट के लिए यहाँ पे रहने वाली है। नर्स की VACANCY यहाँ पे आ चुकी है। इसके अतिरिक्त यहाँ पे लैब टेक्नीशियन की पोस्ट यहाँ पे रहेगी। मेडिकल ऑफिसर और सीनियर मेडिकल ऑफिसर, ये सभी तरीके के पद यहाँ पर सम्मिलित कर लिए गए और इसके लिए आप लोग यहाँ पे आवेदन करेंगे। सबसे पहले आप सभी लोग ये जान लें, इस बार जो सरकारी भर्ती का जो विज्ञापन जो जारी हुआ है, हेडिंग आप सभी लोग यहाँ पे पढ़ सकते हैं, लिखा हुआ है Gujarat industries power company limited Vadodara, इनके द्वारा सरकारी भर्ती का विज्ञापन यहाँ पे आ चुका है। और किस तरीके से आप लोग यहाँ पे अप्लाई करेंगे, लास्ट डेट यहाँ पे क्या रहने वाली है, पोस्ट वाइज कितनी क्या VACANCY यहाँ पे शामिल की गई है, एज क्राइटेरिया, क्वालिफिकेशन और सैलरी पैकेज के बारे में इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिलेगी और अप्लाई किस तरीके से करना है, सारे इंस्ट्रक्शन मैं आपको यहाँ पे रीड करके बताने वाला हूँ। इतनी सारी जानकारी आप लोग यहाँ पे वीडियो से प्राप्त करेंगे। सबसे पहले आपको क्या करना है, इस वीडियो को यहाँ पे लाइक कर देना है, दिल से वीडियो को यहाँ पे लाइक करें, इस मेहनत को लाइक जरूर करें। कमेंट बॉक्स में कोई भी डाउट है, कोई भी सवाल है, आप सभी लोग हमसे यहाँ पे पूछ सकते हैं। स्वास्थ्य विभाग की हर एक सरकारी भर्ती की जानकारी इसी तरीके से आगे चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को यहाँ पे सब्सक्राइब कर लें। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को यहाँ पे क्लिक कर लें। स्टाफ नर्सेज और paramedical स्टाफ की हर एक सरकारी भर्ती की जानकारी इसी तरीके से आगे पाते रहे। तो बिल्कुल शुरुआत कर देते हैं अपने अपडेट को और बढ़ जाते हैं अपनी इन्फॉर्मेशन की ओर। दोस्तों देखिए, पहली जो इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे जो दी जा रही है सीनियर मेडिकल ऑफिसर की पोस्ट के लिए है। और देखिए योग्यता के तौर पे जो है आपको यहाँ पे एमबीबीएस की डिग्री होना जरूरी है। और देखिए मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया जो है आपका यहाँ पे रजिस्ट्रेशन होना भी जरूरी है। जो भी आपका यहाँ पे कोर्स है देखिए रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से हो और यहाँ पे देखिए इंस्टीट्यूट से यहाँ पे होना जरूरी है। एक्सपीरियंस भी आपको यहाँ पे चाहिए और देखिए कम से कम जो है आठ से दस साल का अनुभव भी आपको यहाँ पे होना चाहिए। क्लिनिकल एक्सपीरियंस ये आपसे यहाँ पे मांगा जा रहा है। और देखिए जनरल प्रैक्टिशनर का अगर आपके पास यहाँ पे एक्सपीरियंस है तो देखिए बहुत ही अच्छी बात यहाँ पे रहने वाली है। एज का क्राइटेरिया आप, आप लोग यहाँ पे देख लें, पैंतालीस साल तक के सभी कैंडिडेट आप सभी लोग यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों देखिए अगली जो पोस्ट यहाँ पे जो रहने वाली है मेडिकल ऑफिसर की यहाँ पे रहेगी। और यहाँ पे देखिए क्वालिफिकेशन के तौर पे एमबीबीएस वाले सभी डॉक्टर्स यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे। मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया में आपका यहाँ पे रजिस्ट्रेशन होना जरूरी है और जो भी आपका यहाँ पे कोर्स हो रजिस्टर्ड यहाँ पे हो और देखिए इंस्टीट्यूट से होना जरूरी है। दोस्तों देखिए एक्सपीरियंस के बारे में बात कर लेते हैं। तो देखिए कम से कम जो है तीन से पाँच साल का आपको यहाँ पे क्लिनिकल एक्सपीरियंस चाहिए। और देखिए जनरल प्रैक्टिशनर का अगर आपके पास यहाँ पे अनुभव है तो देखिए बहुत ही अच्छी बात यहाँ पे रहेगी, आप सभी लोग यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे। प्रेफरेंस आपको यहाँ पे दी जाएगी। एज के बारे में यहाँ पे बात करते हैं तो देखिए फोर्टी ईयर्स तक के सभी कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। ये एज क्राइटेरिया आपके लिए यहाँ पे रखा गया। दोस्तों देखिए अगली जो पोस्ट यहाँ पे जो रहने वाली है नर्स की यहाँ पे रहेगी। और देखिए मेल और फीमेल दोनों तरीके के कैंडिडेट यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे। क्वालिफिकेशन के बारे में बात कर लेते हैं तो दोस्तों देखिए लिखा हुआ है anm या फिर देखिए GNM. कहने वाली बात है देखिए anm का अगर आपके पास यहाँ पे ट्रेनिंग कोर्स है या फिर देखिए GNM का अगर आपके पास यहाँ पे डिप्लोमा है तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे। और देखिए रेपुटेटेड इंस्टीट्यूट से ये होना जरूरी है। और देखिए रजिस्ट्रेशन भी आपसे यहाँ पे मांगा जा रहा है।
गुजरात nursing काउंसिल के अंतर्गत। और देखिए एक्सपीरियंस के बारे में बात करते हैं तो देखिए कम से कम जो है तीन से पाँच साल का आपको यहाँ पे पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस चाहिए इसी फील्ड से रिलेटेड। और देखिए एज के बारे में बात करते हैं तो देखिए थर्टी फाइव ईयर आपके यहाँ पे एज यहाँ पे रखी गई है। और देखिए इस एज तक के सभी कैंडिडेट यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों देखिए अंतिम जो पोस्ट यहाँ पे जो शामिल की गई है, आप सभी लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं, लिखा हुआ है लैब टेक्नीशियन, लेबोरेटरी टेक्नीशियन के यहाँ पे पोस्ट है। क्वालिफिकेशन के तौर पे डीएमएलटी वाले सभी कैंडिडेट यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे। और देखिए एक्सपीरियंस के बारे में बात करते हैं तो कम से कम आठ से दस साल का जो है आपको यहाँ पे पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस चाहिए इसी फील्ड से रिलेटेड। और यहाँ पे देखिए एज के बारे में बात कर लेते हैं तो देखिए चालीस साल से ज़्यादा उम्र आपके यहाँ पे ना हो। तो दोस्तों देखिए ये इन्फॉर्मेशन मैंने आपको यहाँ पे दी है। अब देखिए बात कर लेते हैं जो भी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे दी जा रही है, तीन साल के लिए आपको यहाँ पे फिक्स्ड कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर आपको यहाँ पे रखा जाएगा, ज्वाइनिंग आपको यहाँ पे दे दी जाएगी। और दोस्तों देखिए आप लोगों को यहाँ पे अप्लाई करना है, इसके लिए नीचे की तरफ एप्लीकेशन FORM का फॉर्मेट दिया जा रहा है। ये एप्लीकेशन FORM आप लोग यहाँ पे फिल करें, आपका नाम, आपका एड्रेस, आपका email ID, mobile number, date of birth, आपकी क्वालिफिकेशन, आपका एक्सपीरियंस, और यहाँ पे देखिए जो भी आपके यहाँ पे इन्फॉर्मेशन है आपको यहाँ पे प्रोवाइड करनी है, बेसिक डिटेल है। और देखिए साथ ही साथ आप लोग अपना यहाँ पे रिसेंट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ भी आप लोग यहाँ पे पेस्ट करेंगे। और दोस्तों देखिए इसको लेकर आपको यहाँ पे उपस्थित होना है। दोस्तों देखिए आप सभी लोग को एप्लीकेशन FORM फिल करना है और यहाँ पे देखिए एप्लीकेशन FORM के साथ साथ जो है आपको यहाँ पे बायोडेटा भी तैयार करके ले जाना है, जिसमें आपकी रिसेंट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ भी यहाँ पे रहेंगी और जो भी आपके यहाँ पे क्वालिफिकेशन डिटेल है, बेसिक डिटेल है, वो आपको यहाँ पे प्रोवाइड करानी है। और देखिए विद इन फिफ्टीन डेज कहने वाली बात है, पाँच नवंबर दो हज़ार बीस तक जो है आप सभी लोग यहाँ पे अपना आवेदन कर सकते हैं पंद्रह दिनों के भीतर। और देखिए कहाँ पे जाना होगा, यहाँ पे देखिए एड्रेस आपको यहाँ पे दिया जा रहा है। तो ये पूरी जानकारी मैंने आपको यहाँ पे दी है और उम्मीद करता हूँ अपडेट आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा, इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल गई होगी। कुछ ना कुछ जानकारी अगर आपको यहाँ पे इस वीडियो से मिली है तो इस वीडियो को यहाँ पे लाइक करें, दिल से इस वीडियो को यहाँ पे लाइक करें, इस मेहनत को लाइक जरूर करें। कमेंट बॉक्स में कोई भी डाउट है, कोई भी सवाल है, आप सभी लोग हमसे यहाँ पे पूछ सकते हैं। स्टाफ नर्सेस, paramedical स्टाफ की हर एक सरकारी भर्ती की जानकारी इसी तरीके से आगे चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को आप क्लिक कर लें। स्टाफ नर्सेस और paramedical स्टाफ की स्वास्थ्य विभाग की हर एक सरकारी भर्ती की जानकारी इसी तरीके से आगे पाते रहे। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.